दोस्तों नमस्कार, RajeshSirClasses में आपका स्वागत है। आपके सामने कक्षा 10 यूपी बोर्ड 2023 सामाजिक विज्ञान का पेपर, सोशल साइंस का पेपर। इस वीडियो में मैं इस पेपर का सलूशन बताऊंगा तथा ये भी बताऊंगा कि बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए यह पेपर क्यों आवश्यक है। तो देखिए पूरा वीडियो, मित्र दोस्तों को शेयर कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें। तो शुरू करते हैं सलूशन। तो देख रहे हैं यहाँ पर अनुक्रमांक, यहाँ रोल नंबर लिखा जाता है, यहाँ नाम, इसी प्रकार का संकेतांक आएगा 2024 के बोर्ड एग्जाम में भी आप उसको लिखिएगा। 2023 सामाजिक विज्ञान सोशल साइंस, समय 3 घंटे 15 मिनट पूर्णांक 70। देखिए हर जगह कोई भी पेपर जो ही आपको मिलेगा, सामान्य निर्देश में लिखा रहेगा कि 15 मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित है। यह क्यों आवश्यक है? यदि आप 15 मिनट तक प्रश्न पत्र को पढ़ते हैं तो ये आप जानेंगे पेपर में क्या क्या आया है और क्या हमें इस पेपर में अच्छी प्रकार से आ रहा है तो उसको पहले लिखना चाहिए, जो अच्छी प्रकार से नहीं आ रहा है उसको बाद में लिखना चाहिए। इसका असर जो कॉपी आपका चेक करेगा एग्जामिनर उस पर पड़ता है। यदि आप अच्छा प्रश्न का उत्तर पहले लिखेंगे तो वो नंबर आपको अधिक देगा और उसी हिसाब से आपको अंत तक नंबर मिलता जाएगा। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे। यह प्रश्न पत्र दो खंड अ और ब में विभाजित है। खंड अ में 20 अंक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न हैं जिनका उत्तर ओएमआर शीट पर देना है, ये आप जानते ही हैं। ओएमआर शीट पर उत्तर अंकित किए जाने के पश्चात उसे काटना नहीं चाहिए, व्हाइटनर का प्रयोग नहीं करना चाहिए, कोई फ़ायदा नहीं है, गलत तो गलत हो गया। तो आप सावधानी पूर्वक ही अपने प्रश्न का जो आंसर रहेगा ए बी सी डी उसको डार्ट पेन से नीले या काले से अच्छी प्रकार से करेंगे। खंड ब 50 अंकों का वर्णनात्मक है। ये दो प्रकार का वर्णनात्मक एक, वर्णनात्मक दो। मानचित्र संबंधी प्रश्न उनतीस का उनतीस ख में है और प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंक उसके सम्मुख अंकित है। कितने नंबर का प्रश्न है उसके सामने लिख दिया गया है। और ये शुरू करते हैं खंड अ बहुविकल्पी प्रश्न। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? यानी इसी से मिलता जुलता पेपर और 30% इसी पेपर से आएगा। तो इसी के आगे पीछे प्रश्नों को तैयार करिए जिससे आप बोर्ड एग्जाम 2024 में अधिक से अधिक अंक अर्जित कर अपना नाम, माता पिता का नाम तथा जिले का नाम रोशन करें। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? तो फ्रांस की क्रांति जो हुई थी 1848, 1817, सौ नवासी, सोलह सौ पंद्रह, तो सत्रह सौ नवासी में, यानी सी विकल्प सही है। ज्यूसेपी मैत्सिनी का संबंध था तो इटली के एकीकरण से, जर्मनी के एकीकरण से, इंग्लैंड के राष्ट्रवाद से, फ्रांस के राष्ट्रवाद से। तो इसका सही आंसर है, सही विकल्प है इटली के एकीकरण से। ज्यूसेपी मैत्सिनी का संबंध इटली के एकीकरण से था। इटली कई भागों में बट गया था, उसने एक, उसको एक सूत्रों में बांधा, एक देश बनाया। अब हम आपको लेकर चलेंगे अगले पेज पर। तो देखिए अगला पेज आपके सामने, हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन है? जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, विनोबा भावे, बाल गंगाधर तिलक। तो सही आंसर है महात्मा गांधी। हिंद स्वराज पुस्तक जो है उसके लेखक मोहनदास करमचंद गांधी अर्थात महात्मा गांधी जी थे। निम्नलिखित में से किसने बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? महात्मा गांधी, चंद्रशेखर आजाद, ज्योतिबा फुले, सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो सही आंसर इसका है सरदार वल्लभ भाई पटेल। पांचवा प्रश्न आपके सा, सामने, जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता, किसका कथन? जब फ्रांस क्या करता, छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता, यह कथन, यह वाक्य किसने कहा था? मेटरनिख ने, नेपोलियन ने, लुई फिलिप ने, चर्चिल ने। तो मेटरनिख ने इस बात को कहा था, यानी पांचवा का ए विकल्प सही है। भारत में संघीय राज्यों की संख्या है, भारत में संघीय राज्यों की संख्या 28 है। आगे है विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश। विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश हमारा देश भारत ही है, तो इसका विकल्प ए सही है। अगला है भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में कुल भाषाएं, यानी कुल कितनी भाषाएं हैं? इक्कीस, बाईस, अट्ठारह, पंद्रह, तो कुल बाईस भाषाएं हैं। लोकतंत्र में शक्ति का स्रोत जनता, संसद, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति। तो लोकतंत्र में शक्ति का जो स्रोत है वह जनता होती है। अगला है दसवां, निम्नलिखित में से किस देश का विभाजन धर्म तथा जाति के आधार पर हुआ था? बेल्जियम, धर्म, बेल्जियम, भारत, युगोस्लाविका, युगोस्लाविया, नीदरलैंड। तो भारत का विभाजन हुआ था पाकिस्तान और भारत के रूप में, जो कि धर्म और जाति के आधार पर था, और बाद में बांग्लादेश भी पाकिस्तान से अलग हो गया। अगला प्रश्न है ग्यारह, प्रति व्यक्ति आय को अन्य किस नाम से जाना जाता है? प्रति व्यक्ति आय को औसत आय के नाम से भी जाना जाता है। ग्यारहवां प्रश्न आपका, यानी ए विकल्प सही है। अब हम पहुंचेंगे आपको लेकर के अगले प्रश्न अर्थात बारहवें प्रश्न पर। तो देखिए, द्वितीयक क्षेत्र को अन्य किस नाम से जाना जाता है? द्वितीयक क्षेत्र को अन्य किस नाम से जाना जाता है? औद्योगिक। देखिए, प्रथम क्षेत्र होता, प्राथमिक क्षेत्र होता है कृषि, पशुपालन, आखेटक, ये सब प्रथम है। और द्वितीयक होता है औद्योगिक, यानी जो पृथ्वी के अंदर से मटेरियल जो सामान बनाए जाते हैं। और तृतीय क्षेत्र होता है सर्विस, यानी परिवहन, ट्रांसपोर्ट, बैंकिंग, ये सब क्या सन, दूरसंचार, ये सब क्या है तृतीय क्षेत्र में आते हैं। तो इन सब बातों को आप ध्यान रखिएगा जिससे बोर्ड एग्जाम में आप कुछ अच्छा कर सकें। सेवाओं को किस क्रियाकलाप क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया? अभी हमने बताया सेवाओं को, सर्विस को तृतीय क्षेत्र में, जैसे बैंकिंग है, परिवहन है और डॉक्टरी है, जो भी सेवाएँ हैं, दूरसंचार है, रेल है, ये सब जो सेवाएँ हैं, सब सेवाएँ ही हैं, वो तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत रखे गए हैं। भारत का अधिकांश विदेशी व्यापार होता है समुद्री मार्ग से, सड़क मार्ग से, रेल मार्ग से, तो समुद्री मार्ग से ज़्यादा होता है। अधिकांश विदेशी व्यापार समुद्री मार्ग से होता है। भारतीय सॉरी राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस पाँच अप्रैल, बाईस फरवरी, चौबीस नवंबर, चौबीस दिसंबर। तो सही विकल्प आपका डी है। सही विकल्प क्या है? डी है। सोलहवां प्रश्न है, इनमें से किस राज्य संघ राज्य क्षेत्र में काली मृदा पाई जाती है? यानी किस राज्य में काली मिट्टी पाई जाती, कहने का अर्थ है तो महाराष्ट्र में काली मिट्टी पाई जाती है जो कपास की खेती के लिए महत्वपूर्ण होती है। अगला है, एजेंडा 21 का संबंध किससे है? ओजोन क्षरण से, वैश्विक तापन से, जलवायु परिवर्तन से, सतत पोषणी संधारणीय विकास से। तो ये आपका डी विकल्प सही है। अगला प्रश्न है, ग्रीन इंडिया मिशन किस वर्ष आरंभ किया गया था? ग्रीन इंडिया मिशन किस वर्ष आरंभ किया गया था? तो ग्रीन इंडिया मिशन 2014 में प्रारंभ किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल मुख्य रूप से जायद फसल का उदाहरण है? धान, गेहूँ, चना, तरबूज, जायद। ठीक है, गर्मी में जो उगाया जाता है। आग्नेय आग्नेय चट्टानों में पाया जाने वाला खनिज, आग्नेय चट्टानों में पाया जाने वाला खनिज जो है वह जस्ता होता है। तो सही विकल्प आपका सी है। तो ये आपके सामने हमने ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का हल रखा। तो इन ऑब्जेक्टिव प्रश्नों में से तो कुछ आ सकते हैं और कुछ इसी के आगे पीछे और कुछ हम एक्स्ट्रा प्रश्न भी बताए हैं जो उससे रिलेटेड है। तो यही प्रश्न बोर्ड एग्जाम 2024 में आएंगे और हम अब आपको लेकर चलेंगे अगले प्रश्न पर। तो देखिए अगला प्रश्न अर्थात चौबीस चौथे पेज पर मिलेगा। इन प्रश्नों को आप तैयार रखिए क्योंकि वीडियो बहुत लंबा होगा, अभी समय है, पेपर आपका सात मार्च को है। तो देखिए, भारतीय अर्थव्यवस्था पर आर्थिक महामंदी के पड़ने वाले प्रभावों का वर्णन कीजिए, यह करना है, अथवा वैश्विक आर्थिक महामंदी के कारणों का उल्लेख कीजिए। वैश्विक आर्थिक महामंदी उन्नीस सौ उनतीस में अमेरिका से शुरू हुई, यूरोप होते हुए पूरे विश्व में फैली थी। तो ये आपका है, हमने कुछ उसका क्लू बता दिया। अगला है बाईसवां प्रश्न, सत्याग्रह का अर्थ स्पष्ट कीजिए तथा गांधी जी के सत्याग्रह के विचारों का भी उल्लेख कीजिए अथवा भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारणों का उल्लेख कीजिए। तो भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारणों का शोषण करते थे अंग्रेज, यहाँ दोयम दर्जे के हमारे देश के लोगों को दोयम दर्जा समझते थे, यही तमाम कारण थे। अगला है तेईसवां प्रश्न आपके सामने। इन प्रश्नों को क्वेश्चन बैंक से, अपने बुक से, नोटबुक से जो पढ़ाया गया उसे तैयार रखिए, आने वाले बोर्ड एग्जाम में काम आएगा। संसाधनों के अंधाधुंध प्रयोग ने अनेक समस्याएं पैदा कर दी, समीक्षा कीजिए। अथवा भारत में वन प्रबंधन के कितने भागों में विभाजित किया गया है, इनकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। तो ये सब प्रश्न आप तैयार रखिए, आने वाले बोर्ड एग्जाम में काम देगा। आर्थिक गतिविधि से आप क्या समझते हैं, आर्थिक गतिविधियों का वर्णन वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए। अथवा उपभोक्ता के कुल कितने अधिकार होते हैं, सभी अधिकारों के नामों का उल्लेख कीजिए। इन प्रश्नों को तैयार रखिए, आपको काम आएंगे। अब यहाँ से शुरू होता है आ, एक वर्णनात्मक टू, उत्तर लगभग डेढ़ सौ शब्दों में देना है। तो देखिए आपका पच्चीसवां प्रश्न है, लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं, इससे उत्तरदायी, जिम्मेदार एवं वैध शासन क्यों माना जाता है? अथवा यदि ये नहीं कर सकते, लोकतंत्र के समक्ष क्या चुनौतियां हैं, भारतीय लोकतंत्र की दो प्रमुख चुनौतियों का वर्णन कीजिए। तो ये है आपके प्रश्न। अथवा है तो इसका अर्थ ये या ये दोनों में से एक करना। यहाँ पर भी है, इटली का एकीकरण कैसे हुआ, जर्मनी का एकीकरण कैसे हुआ, दोनों का एकीकरण है। तो आप जो अच्छी प्रकार से तैयार हो उसी को लिखिएगा। यह, यह अथवा ये छः नंबर के प्रश्न हैं। हम आपको लेकर चलेंगे सत्ताईसवें प्रश्न पर, जो कि पेज संख्या पाँच पर स्थित है। प्रश्न है आपके सामने, मृदा अपरदन क्या है, भारत में प्रचलित मृदा अपरदन के प्रमुख प्रकारों का वर्णन कीजिए। अथवा अलौह खनिज किन्हें कहते हैं, अलौह खनिजों में किन किन खनिजों को शामिल किया गया है, स्पष्ट कीजिए। यह कीजिए अथवा यह कीजिए। तैयार रखिए, बोर्ड एग्जाम 2024 इन्हीं प्रश्नों का इंतजार कर रहा है। मानव विकास सूचकांक को परिभाषित कीजिए, मानव विकास के घटकों का वर्णन कीजिए अथवा भारतीय अर्थव्यवस्था में अधिक रोजगार विकसित करने के माध्यमों को स्पष्ट कीजिए। ये तमाम प्रश्न तैयार रखिए। अब यहाँ पर आपका आ गया मानचित्र संबंधी प्रश्न। तो देखिए, ये दो प्रकार का होता है, एक तो होता है इतिहास से संबंधित, एक होता है भूगोल से संबंधित। तो देखिए यहाँ पर है निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र पृष्ठ तेरह पर इस चिन्ह द्वारा नाम सही दर्शाए, सही नाम तथा सही स्थान अंकन हेतु एक बटे दो कामा एक बटे दो, यानी सही नाम लिखेंगे तो एक नंबर में आधा नंबर मिलेगा और उसमें अंकित कर देंगे भारत के रेखा मानचित्र पर तो आधा नंबर और मिलेगा, यानी पूरा आपको एक नंबर मिलेगा। लिखा है वह स्थान जहाँ नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन हुआ था। भैया चंपारण बिहार, कहाँ हुआ था? चंपारण बिहार में हुआ था। तो ये है आपका चंपारण बिहार में हुआ था। वह स्थान जहाँ सर्वप्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ था। तो सर्वप्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन साबरमती आश्रम अहमदाबाद में शुरू हुआ था। अगला प्रश्न है वह स्थान जहाँ कांग्रेस के अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। तो बुक में चाहे तो उसी आप जो नक्शा रहेगा भारत का उसी पर एक क्रम संख्या लिखकर उनतीस का तीसरा लिख कर के लिखेंगे। पूर्ण स्वराज की मांग ला कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में की गई थी। वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, यह स्थान पंजाब राज्य के अमृतसर जिले में पड़ता है। वह स्थान जहाँ दिसंबर 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ, तो 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन कोलकाता अर्थात कलकत्ता में हुआ था। तो देखिए इसको आप लिख देंगे, बुक में लिख देंगे क्रम से, और या तो चाहे तो इसी पर भी लिख देंगे। जैसे पहले प्रश्न का हुआ नील की खेती कहाँ हुआ, चंपारण यहाँ पर पड़ेगा। दूसरा है वह स्थान जहाँ सर्व सविनय अवज्ञा आंदोलन, तो ये साबरमती आश्रम है, ये ऐसे दर्शा देंगे, लिख भी देंगे तो दर्शा देंगे, लिख देंगे, एक नंबर आपका कंप्लीट हो गया। आगे है वह स्थान जहाँ कांग्रेस के अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी, फिलहाल ये पाकिस्तान में है लाहौर, तो आप तीसरा नंबर डाल के इसको कर सकते हैं, ये चिन्ह के द्वारा देख ही रहे हैं। अगला है वह स्थान जहाँ जलियांवाला बाग, तो ये है आपका अमृतसर, ये हुआ। वह स्थान जहाँ कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ बीस में, तो ये कोलकाता हो गया आपका। तो इस प्रकार आप दर्शा देंगे, पूरे पाँच नंबर आपको मिल जाएंगे। इसी प्रकार के पाँच नंबर आपको भूगोल वाले में भी मिलेंगे। तो देखिए हम उसको भी आपको समझा देते हैं, बता देते हैं। तो देखिए यहाँ पर है उनतीस ख, निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र पृष्ठ पंद्रह पर चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाई, सही नाम तथा सही स्थान अंकन हेतु एक बटे दो, एक बटे दो अंक निर्धारित है। गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य इस चिन्ह द्वारा दर्शाना है। काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य इस चिन्ह द्वारा दर्शाना है। मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य इस चिन्ह द्वारा दर्शाना है। दक्षिण गलियारे का टर्मिनल इस चिन्ह द्वारा दर्शाना, खनिज तेल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य इस चिन्ह द्वारा दर्शाना है। और नाम लिखेंगे तो आपको कितना नंबर मिलेगा, ढाई नंबर पाँचों का दर्शा देंगे तो ढाई दूनी पाँच नंबर मिलेगा। तो देखिए हम आपको बता रहे हैं, पहला गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश, ये आपको उत्तर प्रदेश पड़ेगा। काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य का काफ़ी का सबसे उत्पादक राज्य कर्नाटक, काफ़ी कर्नाटक याद रखिएगा ट्रिक से। मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य, मूंगफली का सबसे उत्पादक राज्य गुजरात, ये है आपका तीसरा, ये आपका तीसरा है। अगला है उत्तर दक्षिण टर्मिनल, उत्तर दक्षिण गलियारे टर्मिनल चिन्ह द्वारा दर्शाई, तो जम्मू से कन्याकुमारी, जम्मू से कन्याकुमारी ये है आपका, जम्मू से कन्याकुमारी। खनिज तेल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य तो ये है आपका असम, ये अरुणाचल प्रदेश, ये असम पड़ता है। तो इस प्रकार पूरे प्रश्नों को आप हल कर सकते हैं और अच्छा अंक प्राप्त कर सकते हैं। इन्हीं से संबंधित प्रश्न आएंगे 2024 बोर्ड एग्जाम में। नमस्कार, गुड लक, बेस्ट लक।